दोस्तो आज हम बात करेंगे हिंदू अवेस्कता तथा सर्रचकता अधनियें 1956 के बारे में कि किसी अवेस्कत के सर्रचक जो है वो कौन-कौन बन सकता है सर्रचक कितने प्रिकार के होते हैं और सबसे महित्पूर इस वीडियो का टॉपिक जो है उद्देश वो है क्या सर्रचक को अवेस्क की प्रॉपरिटी बेचने का अधिकार पटे पे देने का अधिकार बंदग या अन किसी का अधिकार है या नहीं है अगर है तो किन कंडिशन्स में है वो भी आपको बताऊंगा इससे पहले आपसे कौँगा यदि आप कोई भी कानून संबंदी सला लेना चाहते हैं हमारी टीम से तो संपर कर सकते हैं कोंटेक्ट नमर वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे रखा है आते अपने टॉपिक पर तो देखिए इस अधनियम के अनुसार जो धराचार जो है वो ये प्राबधान करती है कि सर्रचक जो है वो कितने प्रकार के होते हैं और सर्रचक की परवासा दी गई है तो देखिए जो व्यक्ति 18 साल से कम का है उसकी प्रॉपरिटी की देखवाल उसके सही गलत निड़े लेने के लिए सर्रचक को न्युक्ट किया जाता है अब सर्रचक जो होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं वो भी आप जान लीजिए और सबसे मैदपूर पॉइंट भी आपको मैं बताऊंगा कि सर्रचक को उसकी प्रॉपरिटी बेचने का अधिकार है के नहीं ठीक है बहुत मैदपूर चीज़े सर्रचक चार प्रकार के होते हैं प्राक्रतिक सर्रचक जैसे उसके माता-पिता या निरसेंगेक सर्रचक कह सकते हैं दूसरा अवेस्क के माता-पिता दौरा वसियत से निक्ट किया गया सर्रचक ठीक है अवेस्क के माता-पिता बीमार है तो वो वसियत भी कर सकते हैं के द्वारा अंत्रगत इस रूप में कार करने के लिए अधिक्रत व्यक्ति तो चार प्रकार के सर्रत्चक हो गए हैं और सर्रत्चक 18 साल से कम व्यक्ति के बन सकते हैं जैसे वो व्यक्ति 18 साल का होता है सर्रत्चक का जो भी जिम्मेदारी है वो खतम हो जाती है ठीक है अब हम सबसे महतपूर पॉइंट पे बात करेंगे कि सर्रचक जो है चाहे कि चारों सर्रचक में से कोई भी सर्रचक हो चाहे भले ही उसके माता पता सर्रचक हों क्या उन्हें उस अवेस्क की प्रॉपरिटी बेचने का अध तो इस अधनियम की धारा आठ मैंने जो अभी आपको बताया है अधनियम उसकी धारा आठ अधनियम है हिंदू अवैस्कता तथा सर्रचकता अधनियम 1956 की धारा आठ इस बारे में प्राबधान करती है कि अवैस्क की संपत्ती जो है वो जो सर्रचक है वो बेज सकते हैं नहीं उस पर restriction लगाए गए है तो देखिए धारा आठ के अनुसार अवैस्क की अचल संपत्ती या उसके किसी भाग को बंधक, विक्रे, सेली, दान या अदलाबदली या अन्न किसी प्रकार से हस्तांत्रित नहीं करेगा इस पस्ट लिखा हुआ है धारा आठ में, चाहें चारों में से कोई भी सररचक हो, चाहें वहले ही उसके माता-पिता हो, या माता-पिता ने नुक्त किया हो, या कोट ने नुक्त किया हो, अवैस्क की संपत्ती जो है, वो किसी भी कंडिसंस में न बेची जा सकती है, न दान क जा सकती है, न exchange की जा सकती है, इस पस्ट हुआ है, ठीक है? लेकिन हाँ, पत्टे पर दीजा सकती है, ठीक है? लेकिन पत्टे पर भी एक restriction लगा है, कि देखिए जैसे माली जी आवैसक जो होता तो 18 वर्स तक होता है, 18 वर्स बाद जो है वो सुते नेड़े ले सकता है, तो पट्टा जो है उसका सरचक सिर्फ उतने टाइम के लिए ही दे सकता है, जब तक वो व्यक्ति 18 वर्स का न हो, ठीक है, जैसे माली जी कोई लिड़का किसी बच्चे के आप सरचक आपको बना दिय ठीक है, और आज वो बच्चा है 14 साल का, ठीक है, तो 18 साल होने में 4 साल बागी है, तो 4 साल के लिए आप उसकी जमीन किसी को पट्टे पर दे सकते हैं, अगर आपने, माली जी वो लिड़का आज 14 साल का है, और आपने किसी को 10 साल के लिए पट्टे पर वो जमीन दे दी, तो वो जमीन केवल 4 साल तक ही valid पट्टा रहेगा, जैसे ही वो 18 साल का हुआ, वो अपना नेड़ाय बदल सकता है, वो अपना पट्टा जो है, वो खारिज करवा सकता है, सूनी करड करवा सकता है, ठीक है, अब आपको इसपस्ट कर दिया है, या किसी भी प्रकार का हस्तांत्रेड कर दिया है, या अधिक समाई के लिए पट्टे पर दे दिये, तो वो व्यक्ति व्यसको के वो सूनी करड करवा सकता है, सूनी करड का मतलब, यदि ऐसा कोई भी कर दिया होगा है, तो नियाले द्वारा वो उसे बिल्कुल कैंसिल करवा सकता है, तो आपको अब समझ में आ गया होगा, कि सररचक कौन बन सकता है, सररचक कितने प्रकार के होते हैं, और सररचक को, जिसका वो सररचक है, उसकी प्रोपरिटी से संबंदित क्या-क्या वो नेड़ाय ले सकता है, वीडियो अच्छा लगा, तो वीडियो को लाइक करें, और बेल आइकन जरूर दबालें, जिससे महत्वूर्ट वीडियो के आपको नोटिफिकेशन भी मिल सकें,